काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, कदम ऐसे रखो कि निशान बन जाए। लोग आकर ऐसे ही काट देते हैं ज़िंदगी, लोग आकर ऐसे ही काट देते हैं ज़िंदगी, लेकिन तुम ऐसे करो कि मुकाम बन जाए। तो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज है थर्टीन्थ ऑफ नवंबर 2023 और डे है आज मंडे। तो आज एक इस मोटिवेशनल लाइन के साथ जो वो आज अब हम अपना जो वो टॉपिक स्टार्ट करेंगे। टॉपिक है आज का जीपीएस, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। पिछले कल दिवाली थी तो आपने बहुत अच्छे से दिवाली को सेलिब्रेट किया होगा। आजकल स्कूलों में भी हॉलीडेज़ चल रही है, तो मैंने सोचा कि एक ऐसा टॉपिक जो कि साइंस एंड टेक का जो एक टॉपिक है GPS, GLOBAL_POSITIONING_SYSTEM, जो कि मुझे लगता है कि आजकल हर कोई जो वो यूज़ कर रहा है। आप सभी को पता है कि आपके पास अगर एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन है, आप जब भी कोई शॉपिंग करते हैं, जब भी पिज़्ज़ा मंगवाते हैं या कैब बुक करते हैं, तो उसकी लोकेशन आप ट्रैक करते हैं कि लोकेशन कहाँ पर है। आप कहीं घूमने जाते हैं तो आपको जहाँ जाना होता है उस जीपीएस वहाँ पे जो अगर जीपीएस ट्रैक कर लगा हुआ है तो उसको ट्रैक करके जब आपको पता लग जाता है कि ये कितना दूरी पर है और आप जिस स्पीड से चल रहे हैं वो भी आपको पता लग जाता है और कितने टाइम पे पहुँचेंगे वो भी आपको पता लग जाता है। तो ये जो सारा सिस्टम है ये जो वो कौन कर रहा है, GPS GLOBAL_POSITIONING_SYSTEM, इसकी जो वो आज हम बात करेंगे। ये टॉपिक जो वो मेरे दिमाग में क्यों आया, ये टॉपिक इसलिए आया क्योंकि आप सभी को पता है कि hrtc_conductor का एग्ज़ाम जो वो अभी दिसंबर में होने वाला है। दिसंबर हाँ, तो उसके सेकंड पेपर के सिलेबस में जो वो जीपीएस मेंशन किया हुआ है, ई टिकटिंग जो वो किया हुआ है। हम मैंने बोला था कि एक एक टॉपिक जो वो हम लोग उठाएँगे और उस पर जो डिस्कस करेंगे और उसी में से जो वो एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आ, मैंने सोचा कि जीपीएस को जो वो हम लोग एक वीडियो में जो वो वन शॉट में जो वो यहाँ पे पूरा डिस्कस करेंगे कि क्या होता है जीपीएस, किसने जो वो पहले डेवलप किया, इंडिया के जीपीएस का क्या नाम है, क्या होता है एक्चुअल में, कितने सैटेलाइट है ऊपर जो ट्रैक कर रहे हैं, कैसे जो वो हम लोग आ, किसी की लोकेशन जो वो जान पाते हैं, कैसे हम पता लग जाता है कि ये कितना डिस्टेंस पर है, वेलोसिटी, स्पीड, टाइम, ये कैसे पता चल रहा है। तो आ, ये जो आज हमारा टॉपिक रहने वाला है, लास्ट तक देखिए आपको काफ़ी कुछ जो वो जानने को मिलेगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं ज़्यादा विलंब ना करते हुए। आ, सबसे पहले तो इसकी full form GLOBAL_POSITIONING_SYSTEM है, जो वो यहाँ पे लिखूंगा थोड़ा कम ही मैं बोलूँगा, आप जो वो मैं स्पेलिंग भी किसी किसी की बोलना आ, बोलूँगा, मतलब अगर आपको, क्योंकि एग्ज़ाम में जो वो कुछ भी पूछा जाता है स्पेलिंग से रिलेटेड अगर मिस्टेक की होगी तो वो भी एग्ज़ाम में आ सकता है। तो मैं इस कैमरे को यहाँ से हटा देता हूँ ताकि आपको जो वो अच्छे से आ, दिखाई दे।
चलिए सबसे पहले बात करते हैं, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ क्योंकि टॉपिक ही हमारा ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम है तो उसकी स्पेलिंग तो बनता है, ठीक है। G L O B L global positioning, P O S I position, P O S I T I O N और I N G लगा दीजिए, पोजीशनिंग बन गया ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, ठीक है। ये जो इसकी फुल फॉर्म होती है। अब आपको, आपने कहीं ना कहीं यूज़ किया है, देखिए आपको बताया कि जब हम लोग जो एक ए पॉइंट है, एक जो वो बी पॉइंट है, ठीक है, मैं जो वो यहाँ से यहाँ पे ट्रैवल कर रहा हूँ, ठीक है, और मतलब कई सारे रूट हो सकते हैं इस ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाने के लिए। मान लेते हैं ए भी एक रास्ता है, ए भी एक रास्ता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो ये जो रूट है, ये जो रास्ते हैं, इनकी पोजीशनिंग करना, इनकी नेविगेशन करना, इनकी निगरानी रखना, ठीक है, तो यही काम है किसका, जीपीएस का, ठीक है। जीपीएस किससे जुड़ा होता है, क्यों, कैसे पता चल रहा है? देखिए आपको पता है कि ये हमारी अर्थ है, अर्थ के ऊपर बहुत सारे सैटेलाइट घूम रहे हैं। एक तो हमारा नेचुरल सैटेलाइट है, वो आप सभी को पता है, जो कि हमारा मून है, ठीक है, वो हमारा नेचुरल सैटेलाइट है, ठीक है, लेकिन इसका ऐसा कोई काम नहीं है, लेकिन वो तो नेचुरल है, लेकिन हमने बहुत सारे सैटेलाइट जो वो जीपीएस के लिए जो वो भेजे हुए हैं ताकि हम एक दूसरे के लोकेशन को पता कर सकें, एक दूसरे की वेलोसिटी, स्पीड, टाइम पता कर सकें कि हमने यहाँ से यहाँ तक जाना है, तो आपको कई सारे वो रूट बताता है, ठीक है। आपको जब कोई कुरियर वाला आता है, आ, पिछले कल दिवाली है तो देखिए अभी तक जो वो पटाखे चल रहे हैं, ठीक है, आपको बीच बीच में सुनाई देंगे, ठीक है, आप जो वो थोड़ा सा उनको इग्नोर करके चलिएगा। तो आ, इन सब का पता करना कि कहाँ पे है हमारा इस टाइम, ठीक है, आ, मतलब जो भी जैसे आपने कुछ मंगवाया है, कुरियर वाला है कोई, ठीक है, फ्लिपकार्ट से कुछ मंगवाया है, तो वहाँ पे उसकी लोकेशन पता लग जाती है कि कहाँ पहुँचा। कैब वाला है कोई, वो जो वो लोकेशन ट्रैक कर लेता है, फिर जो वो वो जहाँ भी पहुँचना है उसको पता लग जाता है कितना टाइम लगेगा, ठीक है, वो सारे रूट्स बताता है कि यहाँ से भी आप जा सकते हैं। तो ये किसके द्वारा सब कुछ हो रहा है, सैटेलाइट की जगह वजह से, ठीक है। तो वहाँ पे जो वो कई सारे सैटेलाइट जो वो जीपीएस के लिए काम कर रहे हैं। जीपीएस मतलब ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, ठीक है। अब यहाँ पे जो थोड़ा सा बात करते हैं कि इसके जो भी सेगमेंट है वो कौन-कौन से हैं। तो देखिए सबसे पहले तो जैसे मैं जो यहाँ पे ना मान लेते हैं कि मैं कार पर जो वो जा रहा हूँ, ठीक है। हाँ, कार में जो जीपीएस ट्रैकर जो वो लगा होना चाहिए, ठीक है, तभी काम करेगा, ऐसे कहाँ काम करेगा, ऐसे पता नहीं चलेगा। तो कार के अंदर लगा होता है, ठीक है, जैसे आपके मोबाइल में जो वो ट्रैकर लगा होता है तो, तो आपको पता लग जाता है कि आपके मोबाइल को जो वो फिर वो ट्रैक कर लेगा, ठीक है। तभी तो बोलते हैं कि आपके अंदर, आपके मोबाइल के अंदर जो वो ऐसा होना चाहिए। मोबाइल क्या किसी भी चीज़ के अंदर लगा लो, फिर जो वो अगर वो चोरी हो गया तो उसको जो वो ट्रैक किया जा सकता है। तो आ, सबसे पहले एक जैसे गाड़ी है, ठीक है, मतलब यहाँ पे इसको बोल दिया जाएगा ट्रैकिंग पॉइंट बोल सकते हैं इसको, ठीक है, ट्रैकिंग पॉइंट। ऊपर से सैटेलाइट लगे हैं, ठीक है, सैटेलाइट है। तो इस सैटेलाइट जो वो यहाँ से मतलब यहाँ से ट्रैकिंग का जो डेटा है वो जो वो जो भी इंफॉर्मेशन है वो जो वो सैटेलाइट तक जो वो पहुँचेगी, ठीक है, सर्विलेंस करेगा ये। फिर यहाँ यहाँ से सैटेलाइट जो वो सैटेलाइट से जो वो डेटा सेंटर तक जो वो डेटा जो वो यहाँ पे जाएगा, डेटा सेंटर तक जो वो जाएगा। तो एक्चुअल में यहाँ पे तीन मेन यूज़र जो वो काम कर रहे हैं। एक तो सबसे पहला यूज़र सेगमेंट, ठीक है, कौन? यूज़र सेगमेंट, और दूसरा जो वो स्पेस सेगमेंट। देखिए स्पेस से ही सब कुछ हो रहा है, स्पेस से, ठीक है, जिससे निगरानी रखी जा रही है, तो स्पेस में ही है ना सैटेलाइट, तो एक स्पेस सेगमेंट जो वो काम करता है। नेक्स्ट है कंट्रोल सेगमेंट, ठीक है, कंट्रोल सेगमेंट मतलब जिसको ज, जो अभी हमने देखा डेटा सेंटर, जिसको खबर भेजी जा रही है वो हो गया कंट्रोल सेंटर, और स्पेस सेंटर मतलब जिससे निगरानी रखी जा रही है, सर्विलेंस, ठीक है, ऊपर से जो सैटेलाइट है स्पेस सेगमेंट उसको बोला दिया बोल दिया जाएगा। यूजर सेगमेंट मतलब जिस पर निगरानी रखी जा रही है। तो ये मेन जो वो तीन यहाँ पे सेगमेंट जो वो काम करते हैं। आगे बात करते हैं सबसे पहले की। देखिए पहले तो नहीं था, तो किसी न किसी ने डेवलप किया होगा ऐसा सिस्टम, ठीक है। तो सबसे पहला जो डेवलपमेंट की जीपीएस की, जीपीएस किसने बनाया, तो 1978 आप याद रखिए, एक क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि कब किया, तो किसने किया, कंट्री पूछा जा सकता है सबसे पहला। तो कंट्री कौन होता है, USA, United State of America, ठीक है। अब आप बोलेंगे किसके लिए यूज़ किया, क्या ज़रूरत पड़ेगी इसको, डिफेंस के लिए, डिफेंस, ठीक है। आज भी हम लोग जो डिफेंस के लिए बहुत सारे आ, मतलब हम लोग भेजते रहते हैं सैटेलाइट ऊपर की तरफ, ठीक है, वो डिफेंस के लिए हो सकते हैं या किसी और दूसरे रीज़न के लिए हो सकते हैं। सबसे पहला यूएसए ने किया 1978, याद रखिए, डिफेंस के लिए किया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। इसने क्या किया था, बहुत सारे सैटेलाइट, अब एक नहीं भेजते हैं, एक साथ बहुत सारे भेजते हैं, जैसे एक दो भेज दिए, दो तीन कुछ टाइम के बाद भेज दिए। तो इसने जो वो ट्वेंटी फोर और थर्टी टू के बिटवीन जो वो सैटेलाइट जो वो मीडियम जो भी ऑर्बिट सैटेलाइट थे, ठीक है, वो वाले जो वो इसने भेजे थे। ये 1978 के आसपास की बात है, ठीक है। तो अगर मैं जो वो ऐसे इसकी डेफिनेशन बताऊँ कि ये है क्या, जीपीएस है क्या, ठीक है, तो ये तो पता है आपको कि global positioning system is a global positioning system, और इसका जो वो आल्सो कॉल्ड, ठीक है, Navstar, N A V S T A R. आप बोलेंगे ये क्या हो गया, ठीक है, N A V S T R, Navstar, ठीक है, एन ए वी मतलब नेविगेशन, ठीक है, एस का मतलब हो गया सिस्टम, और टी का मतलब हो गया यहाँ पे टाइमिंग, क्योंकि टाइमिंग भी तो बताएगा। ए का मतलब हो गया यहाँ पे एंड, और आर का मतलब हो गया रेंजिंग, रेंजिंग, ठीक है। तो पूरी जो इसकी फुल फॉर्म बन गई नेव स्टार की, वो उनकी navigation system, timing and ranging, ठीक है। यदि ये लोकेशन बताएगा, टाइम बताएगा, वेलोसिटी बताएगा, ठीक है। और अगर बोले तो इस स्पेस बेस्ड, ठीक है, स्पेस बेस्ड होता है, आप सभी को पता है, space based navigation that provide location and time, ऐसे आप बोल सकते हो, इंफॉर्मेशन और इन ऑल वेदर कंडीशन, बहुत सारी वेदर कंडीशन में जो ये बता सकता है, एनीवेयर ऑन और but but near the earth होना चाहिए, क्योंकि अर्थ के नियर बाई ही सैटेलाइट होगा, ठीक है, तो ये ज़्यादा दूर तक जो वो यहाँ पे नहीं बता पाएगा, ठीक है, नियर बाई अर्थ होना चाहिए, anywhere near and near the earth. तो अगर हम आगे बात करें इसकी कि यूएसए ने तो बना दिया, उसके बाद इंडिया की तो बात करेंगे ही, इंडिया से रिलेटेड तो क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, लेकिन पहले बात करते हैं कि कौन-कौन से इंटरनेशनल की बात करते हैं। रसिया, यूके, चाइना, जापान, इसकी बात करते हैं। इनका जो भी सिस्टम है उसके नाम भी आपको पूछे जा सकते हैं, ठीक है। आपको ऐसे पूछा जाता है ये कौन से कंट्री का सिस्टम है, ठीक है, जीपीएस है। देखिए हमारे अर्थ के ऊपर ना बहुत सारे सैटेलाइट है, एक नहीं है, मल्टीपल सैटेलाइट है, मल्टीपल सैटेलाइट घूम रहे हैं, ठीक है। मतलब कि 50 या 30 50 के आसपास जो वो इस टाइम जो वो सैटेलाइट ऊपर घूम रहे हैं, जो जीपीएस पर काम कर, कर रहे हैं, ठीक है, अलग-अलग प्लेसेस को ट्रैक कर रहे हैं, ठीक है, ऐसे घूम रहे हैं, कोई इस साइड घूम रहे हैं, कोई इस साइड घूम रहे हैं, लेकिन घूम रहे हैं, ठीक है, घूमते चले जा रहे हैं, घूमते चले जा रहे हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले तो यूएसए हो गया, सेकंड की बात करते हैं रसिया की, ठीक है। रसिया आप सभी को पता है, रसिया का जो ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है उसका नाम है GLONASS, G L O N A double S, ठीक है, ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम इसकी फुल फॉर्म होगी, ठीक, ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम, तो इसको बोलते हैं ग्लोनेस, अलग अलग नाम है। देखिए इसको आप याद रखिए, रसिया का ग्लोनेस हो गया। आ, एक बात करते हैं यूरोपियन यूनियन की। अब यूरो यूरोपियन यूनियन के जो सैटेलाइट सिस्टम का नाम है वो है Galileo, G A L I L E O, ठीक है, गैलीलियो, फिजिक्स का फादर भी इसको शायद कहा जाता है, ठीक है। तो आ, अच्छा यूरोपियन यूनियन में ना ब्रिटेन को काउंट नहीं किया जाएगा ना, क्योंकि ब्रिटेन आपको पता है कि ब्रेग्जिट हो गया, B R E X I T, Brexit का मतलब है ब्रिटेन एग्जिट हो गया, ब्रिटेन यहाँ से निकल गया है। और ब्रिटेन क्यों मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, क्योंकि आपको पता होना चाहिए ब्रिटेन जब निकला तो यहाँ पे एक कंट्री नहीं है, यहाँ पे जो वो इंग्लैंड है, स्कॉटलैंड है, वेल्स है, ठीक है, ये तीन अलग अलग है, तो इनको मिलकर के जो वो ब्रिटेन बनता है। और इन तीनों को मिलकर के एक और आ जाए, ठीक है, नॉर्दर्न आइलैंड आ जाए, नॉर्दर्न नॉर्दर्न आइलैंड आ जाए, तो ये सारे मिलकर के जो वो यूके बनाते हैं। यूके मतलब उत्तराखंड नहीं, यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। तो ये एग्जिट हो गया है, ठीक है, तो हम उसको एग्जिट के बाद की बात कर रहे हैं। यूरोपियन यूनियन के जो सैटेलाइट सिस्टम का नाम है वो है गैलीलियो, ठीक है। नेक्स्ट आता है चाइना हमारा।
आ, इसका बड़ा इंटरेस्टिंग नाम है Beidou, B E I D O U, ठीक है, Beidou, Beidou navigation satellite system आप इसको बोल सकते हैं। जापान का भी अच्छा नाम से पता चला है, वीडू अगर पूछा जाए तो ये चाइना का है, ठीक है। जापान का भी थोड़ा इंटरेस्टिंग ही होगा, ठीक है। जापान का जो सिस्टम है सैटेलाइट सिस्टम, उसका नाम है क्यूजा, क्यू जेड एस एस, ठीक है। इसके फुल फॉर्म है क्यूजा, क्यूजी जेनिथ सैटेलाइट सिस्टम, ठीक है। आप स्पेलिंग देख लीजिए ज़रा, Q U A S I, ठीक है, पढ़ लीजिए इसको जो भी पढ़ना है। आगे है Zenith, G E N I T H, Quasi Zenith satellite system, ठीक है, ऐसे बोल दो। देखिए हमने बात की आ, किसकी, पहले यूएसए की, यूएसए का हो गया नेवस्टार, ठीक है। नेक्स्ट हो गया आ, एक मिनट, आ, हाँ उसका नाम ही मतलब पूरे का ही जो नेवस्टार है, ठीक है, सबका ही। रशिया की बात करी ग्लोनेस, ठीक है। यूरोपियन यूनियन की बात करी तो गैलीलियो हो गया, चाइना का बेडू हो गया, जापान का क्यूसाक हो गया, ठीक है। अब आते हैं अपने इंडिया पे। आ, इंडिया से पहले भी आ, अगर बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि अर्थ के ऊपर जो वो बहुत सारे सैटेलाइट जो वो यहाँ पे जीपीएस पर काम कर रहे हैं, ठीक है। थर्टी टू फिफ्टी के आसपास वो आप रख लो। इस सभी मल्टीपल जगह की जो वो अलग अलग की जो वो लोकेशन ट्रैक कर रहे हैं, ठीक है। अब इनकी अगर मैं बताऊं कि कितने टाइम पे जो वो ये पूरा अर्थ का चक्कर लगा देते हैं। अब घूम रहे हैं एक जगह तो खड़े नहीं हैं, ऐसे ऐसे घूम रहे हैं, मल्टीपल सैटेलाइट, ठीक है, बहुत सारे हैं घूम रहे हैं। जैसे हमारे सूरज के चारों ओर प्लेनेट घूम रहे हैं, नाइन प्लेनेट अगर प्लूटो को भी मान लिया जाए तो ये जो वो अगर हम बात करें इनकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। स्पीड कितनी है, सेवन थाउजेंड माइल्स अप्रॉक्स बता रहा हूँ, सबकी इतनी होती है वैसे, seven thousand miles per an hour, मतलब कि एक घंटे में सेवन थाउजेंड सत सात हज़ार माइल्स जो वो ये पार कर रहा है। अब इसका मतलब ये हुआ कि अर्थ के मतलब ये चौबीस घंटे में आ, एक दो राउंड तो लगा लेगा, ठीक है। तो ये जो वो चौबीस घंटे में मतलब कम से कम चौबीस घंटे के अंदर अंदर ही ये जो वो टू कंप्लीट ऑर्बिट जो वो कंप्लीट कर लेता है। ऑर्बिट का मतलब है जैसे अर्थ यहाँ पे है, ये जो वो इसका ऑर्बिटर मतलब ऑर्बिटल जो भी इसका पाथ है, ठीक है, ऐसे घूम रहा है, तो ये एक राउंड हो गया, एक दूसरा राउंड हो गया, दो राउंड लगा लिए इसने मान लेते हैं, ठीक है। तो ये दो सैटेलाइट सॉरी दो कंप्लीट ऑर्बिट कर देगा less than twenty four hour में, बहुत कम टाइम में, चौबीस घंटे में, मतलब एक दिन के अंदर जो वो एक सैटेलाइट कम से कम दो राउंड तो लगा ही लेता है। ऐसे जो आप इसको याद रख लीजिए। आप बोलेंगे कि ये क्या हो रहा है, ये सैटेलाइट फिर कब तक चलेगा, ठीक है। देखिए इनकी जो इनमें कुछ ऐसा सिस्टम है, सोलर पैनल लगे होते हैं, सोलर से जो वो काम करेगा, ठीक है। आप बोलेंगे कि जब सनलाइट नहीं होगी, मान लेते हैं कि वो अर्थ के पीछे आ गया या आ, कुछ हो गया, जैसे पूर्णिमा के दिन हो गया या कुछ भी मान लीजिए, ठीक है, चांद बीच में आ गया।
उस टाइम जो वो सैटेलाइट काम करेगा नहीं करेगा, देखिए उसमें बैटरी लगी होती है, ट्रांजिस्टर लगे होते हैं, मतलब तब तक जो वो कुछ टाइम तक तो ये टेम्परेरी काम कर सकता है। मतलब एनर्जी जो वो, अगर मैं बोलूँ sun is the ultimate source of light, ठीक है, एनर्जी सन से लेगा, ठीक है, सीधी ऐसी बात ये है। एनर्जी कहाँ से लेगा सैटेलाइट? सोलर पैनल लगे होते हैं, सोलर से, सोलर मतलब सन से लेगा, ठीक है। तो इतना आपको क्लियर हो गया होगा। अ, अब आते हैं अपने last but not least important point, ठीक है, अ, इंडिया की, ठीक है, इंडिया का जो हमारा सिस्टम है उसका नाम था पहले I R N S S, ठीक है, उसका नाम चेंज हो गया है, उसका नाम नाविक रख दिया है, एन ए वी आई सी। आपको ये पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, ठीक है। नाविक की फुल फॉर्म देखते हैं पहले। एन ए तो बन गया नेशनल, नेशनल नहीं नेविगेशन, ठीक है, नेशनल तो है ही, इंडिया आ जाता है इसमें, तो नेशनल लगाने की जरूरत नहीं है फिर, ठीक है। नेस सॉरी नेविगेशन, एन ए मतलब नेविगेशन, और नेविगेशन, अच्छा एन ए वी का मतलब नेविगेशन हो गया ना, वी भी साथ में लीजिए। आई का मतलब हो गया फिर इंडियन, और सी का मतलब है कॉन्स्टेलेशन, ठीक है, कॉन्स्टेलेशन। तो इन नेविगेशन इंडियन कॉन्स्टेलेशन जो इसकी फुल फॉर्म होती है। अच्छा, आप बोलेंगे कि जो पहले नाम था I R N S S, इसका क्या मतलब था फिर? इसका मतलब था आई से इंडियन, आर से हो गया regional, R E G I O N L, regional, ठीक है। एन का मतलब हो गया नेविगेशन फिर से, और एस एस का मतलब हो गया सैटेलाइट सिस्टम। तो ऐसे आप याद रख लीजिए, Indian regional navigation satellite system, ठीक है। तो ये इंडिया ने जब पहली बार बनाया था तो इसमें लगभग जो वो सात सैटेलाइट जो वो काम कर रहे थे। अब ये मैंने बोल-, बोला आपको कि एक सैटेलाइट नहीं होता है, एक साथ जो वो कई सारे सैटेलाइट जो वो ऊपर भेजे जाते हैं, तो इस पर जो वो ये काम करता है फिर, ठीक है। अब अर्थ के चारों ओर घूमेंगे, एक कहाँ काम करेगा, एक यहाँ पे लोकेशन ट्रैक कर रहा है, ठीक है, तो दूसरा भी और भी तो होने चाहिए ना, पूरी अर्थ पे जो वो पूरा जगह जगह जो वो जो ट्रैक कर सके, ठीक है। तो एक काम नहीं करता, बहुत सारे एक साथ जो वो काम करते हैं। तो इंडिया के इसमें जो वो सात सैटेलाइट, ठीक है, इस चीज़ में से तीन और चार, तीन जो वो जियो स्टेशनरी थे, ठीक है, और चार जो वो जियो सिंक्रोनस जो वो काम करते थे पहले, ठीक है। अब तो बहुत सारे, बहुत सारे अर्थ के चारों ओर बहुत सारे घूम रहे हैं, ठीक है। जिनकी जो लगभग इसकी हाइट भी आप याद रखिए, लगभग थर्टी सिक्स थाउजेंड अप्रॉक्स में पूछा जाता है कितने हज़ार किलोमीटर ऊपर है, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर जो वो हाइट पर है लगभग, ठीक है। इस पर कितनी कॉस्ट आई थी? कॉस्ट आई थी लगभग फोर्टीन ट्वेंटी करोड़, ये भी आप याद रखिए, फोर्टीन ट्वेंटी करोड़। और ये जो वो फिर बाद में नाइनटीन नाइन्टी फोर में जो वो इनकी संख्या जो वो ट्वेंटी फोर हो गई। मैंने बोला ना बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे। आप बोलेंगे इनका टाइम पीरियड भी तो होता होगा, ख़त्म भी तो होते होंगे, ठीक है, इनका लाइफ टाइम भी तो होता होगा कब, तो दस साल के तक जो वो ये लगभग जो वो इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। तो आप बोलेंगे दस साल के बाद क्या हो जाएगा? दस साल के बाद जो वो ये कचरे में जो वो परिवर्तित हो जाएंगे, कचरा मतलब गार्बेज बन जाएगा ऊपर, और घूमते रहेंगे घूमते रहेंगे घूमते रहेंगे, कहाँ पे अर्थ के चारों ओर जो वो ये घूमते रहेंगे, ठीक है। तो ये कचरे की तरह घूमते रहेंगे। हालांकि ये बहुत सारे ऐसे मिशन जो वो अभी चलाए जा रहे हैं हमारे द्वारा, आ, मतलब कि अर्थ में जो वो मतलब बहुत सारे ऐसे मिशन चलाए जा रहे हैं जिससे इस कचरे को हटाया जा सके। इस कचरे को हटाना ज़रूरी है। जब हमने मतलब लोगों ने ही जो वो कचरा ऊपर फैला है अंतरिक्ष में, ठीक है, स्पेस में, तो हमारा ही फ़र्ज़ बनता है कि हम लोग उसको हटाएं भी, ठीक है। तो उस पर भी जो वो काम चल रहा है, ये भी आप याद रखिए। इनका वेट कितना होता है अप्रॉक्स, वेट भी आपसे अप्रॉक्स याद रखिए टू थाउजेंड पाउंड्स जो वो अप्रॉक्स जो वो दो सौ लिखा मैंने, टू थाउजेंड। इसकी लंबाई लेंथ कितनी होती है लगभग, तो सेवनटीन फीट जो वो लगभग इनकी लेंथ होती है, ठीक है, लगभग सेवनटीन फीट जो वो इनकी लेंथ होती है। तो इस पर जब हमने यहाँ पे थोड़ी सी बात की, आ, मैं कोशिश करूँगा कि कम्युनिटी सेंटर में जो वो यहाँ से आपसे क्विज़ की फॉर्म में या पोलिंग की फॉर्म में जो वो आपसे क्विज़ की फॉर्म में एमसीक्यू जो वो यहाँ से मैं क्रिएट करूँ, बनाऊँ उनको, ठीक है, अलग अलग, तो जाकि ताकि आपको जो वो एग्ज़ाम में जो वो उस टाइप के क्वेश्चन जो वो देखने को मिले, ठीक है। मैं सोच रहा हूँ कि एक टॉपिक जो वो चैट जीपीटी पर जो आ, हम लोग डिस्कस करें, चैट जीपीटी, ठीक है, ए आई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर जो वो थोड़ी सी बात करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। तो ये आपके H R T C conductor के लिए और बहुत सारे और भी एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है। देखिए H R T C conductor ने ये क्यों डाला होगा, H R T C Himachal roadways transport corporation, मतलब कि ये कंडक्टर का काम क्या है। देखिए कंडक्टर का काम है गाड़ी में जो वो आ, एक तो आ, जैसे आ, मतलब उसका काम है टिकट काटना आ, या किराया लेना मतलब, ठीक है। और भी जैसे लोकेशन भी तो पता होनी चाहिए ना उसको, लोके मतलब जाना है इधर से उधर, ड्राइवर को भी पता होना चाहिए, लेकिन क्या पता मतलब थोड़ा बहुत तो जीपीएस के बारे में पता ही होना चाहिए ना, क्या पता आ, कुछ प्रॉब्लम आ जाए, तो इसलिए जो वो इसने जीपीएस डाला होगा। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से मुझे लगता है कि एक दो क्वेश्चन जो वो बनने वाले हैं, दो क्या तीन चार भी बन सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसको डिस्कस करें। आई होप कि आपको सभी बातें जो वो क्लियर हुई होगी। अगर ऐसा है कि कोई एक ऐसा पॉइंट जो वो डिस्कस फिर से करना चाहते हो, समझना चाहते हो, डाउटफुल रह गया हो, तो आप जो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you and have a nice day. Last में वीडियो को जो वो लाइक करके जरूर जाइए अगर आपने कुछ सीख लिया है। ऐसे ही और भी बहुत सारे वीडियो में आप सीखना चाहते हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.